bitcoin के लेवल आज सुबह चल रहे थे अट्ठावन हज़ार डॉलर के ऊपर, मतलब नए वीक की स्टार्टिंग डंप से की थी और अब bitcoin ने यू टर्न ले लिया साठ हज़ार डॉलर का। वापस आ चुके हैं साठ हज़ार डॉलर पे, fifty seven thousand six hundred and fifty five तक bitcoin गिरा, वापस ऊपर आए साठ हज़ार तक, वहाँ से लेवल अगेन नीचे गए, ठीक है, और अब फिर से ऊपर आ चुके हैं साठ हज़ार के ऊपर। ये जो आपने क्विक गेम देखे, क्योंकि आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। एक तरफ donald trump और elon musk का यहाँ पे जो है एक इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है, उसको लेके मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हलचल है और उससे पहले मार्केट ने काफ़ी अच्छे खासे लिक्विडेशन कर दी। ये सत्तावन हज़ार से साठ हज़ार पे गिरे, ऊपर गए, गिरे, ऊपर गए। ये जो आप डब्ल्यू देख रहे हो, ये डब्ल्यू लेके आया बहुत सारे लिक्विडेशंस। तो इन बात करेंगे कितने लिक्विडेशंस हुए हैं, लेकिन लिक्विडेट करने के बाद, गेम करने के बाद साठ हज़ार के लेवल पे bitcoin इस टाइम पे चल रहा है। अभी कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था सागा और ज़्यूज़ के बारे में। ज़्यूज़ और सागा दोनों को एक वीडियो में डिस्कस किया गया था और जो प्राइस थे उस टाइम पे सागा के वो 0.7, 0.8 डॉलर के अराउंड थे और आज प्राइस 1.6 डॉलर पे हैं। मतलब तब से लेके अब तक सागा के प्राइस डबल हो चुके हैं। आज इकतीस परसेंट के साथ सागा का प्राइस सबसे ऊपर चल रहा है, टॉप गेनर है सागा। आज बड़े बड़े प्लेयर पंप कर रहे हैं। और सुई की अगर हम बात करें, एक बड़ा प्लेयर है मार्केट का, काफ़ी टाइम से सोया हुआ था और प्राइस अगर हम देखें डेली टाइम फ्रेम पे चलोगे तो 0.46 तक इस क्रैश में गिरा। पिछले कई दिनों से आप देखोगे सुई के प्राइस काफ़ी अच्छे खासे गिरे, लेकिन आज इसने वन डॉलर का बैरियर भी तोड़ दिया, एक डॉलर को भी तोड़ दिया, 1.1 डॉलर को हिट किया आज सुई ने। 17% ऊपर चल रहा है और 0.6 से ये ऑलमोस्ट डबल हो चुका है कब का। ये है आज के टॉप गेनर। सागा सबसे ऊपर, रेयर कल से ही बना हुआ है, एस सी ए चल रहा है 19%, C R V after lot of days, मतलब काफ़ी दिनों से सेलिंग वाले दिन रहे इसके, आज प्राइस में जंप है 0.3 डॉलर का। सीटस है, सुई है, सेट डिम। सबसे पहली अपडेट आज Binance ने यहाँ पे अनाउंस किया डी लिस्टिंग के बारे में और 6 कॉइन्स की डी लिस्टिंग का अनाउंसमेंट किया। Based on our most recent review, we have decided uh, to delist and cease trading on all spot trading pair of the following token. तो यहाँ पे आप देख सकते हो 26 की डेट है। पावर पूल यानी C V P coin, E P X four, Loom, Reef और वी जी एक्स, छः के छः कॉइन 35 से 40% क्रैश हो गए जैसे ही Binance ने अनाउंसमेंट किया 6 डीलिस्टिंग का।
तो बिल्कुल ये है वो सिक्स कॉइन जिनकी हालत पतली कर दी Binance ने। Four thirty nine percent E P X भी सब पैंतीस से चालीस परसेंट क्रैश हो गए, है ना। ये सारे डी लिस्टिंग कॉइन्स हैं और अच्छा खासा क्रैश सिर्फ और सिर्फ Binance की डी लिस्टिंग से। और सिर्फ और सिर्फ अगर हम देखें इन सबको शॉर्ट करके भी कहीं ना कहीं Binance ने भी अच्छा खासा पैसा बनाया। क्यों? क्योंकि उनको पता है डीलिस्ट कर रहे हैं तो सबको शॉर्ट करो भाई। अब एक्सचेंजेस ऐसे ही पैसा बना लेती हैं लिस्टिंग डीलिस्टिंग करके, ठीक है, क्योंकि उनके हाथ में कंट्रोल है कब प्राइस ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा, क्या करने से क्या अपडेट, क्या अनाउंसमेंट करने से प्राइस नीचे जाएगा, क्या अनाउंसमेंट करने से प्राइस ऊपर जाएगा। तो एक्सचेंजेस के इस तरह से खेल चलते हैं। मार्केट के अंदर बड़े Players bitcoin को कंटिन्यू परचेज कर रहे हैं और जो ईटीएफ वर्ल्ड के बड़े प्लेयर्स हैं, ब्लैक रॉक की बात करूं मैं, फिडेलिटी की बात करूं, अगर हम दोनों इन इन दोनों की जो मतलब कंबाइन bitcoin होल्डिंग्स को भी कंबाइन कर दिया जाए ना, तो भैया इतने ज़्यादा bitcoin हैं जितने माइक्रो स्ट्रेटजी के पास भी नहीं है। पाँच लाख चौबीस हज़ार तीन सौ नब्बे BlackRock and Fidelity now own a combine five lakh twenty four thousand three hundred and ninety B T C worth thirty one billion dollar for their spot bitcoin E T F. तो बहुत बड़ी बात है। और पाँच lakh bitcoin of the twenty one million total bitcoin belong to two ETF alone, मतलब पाँच लाख चौबीस हज़ार तो यही दोनों ईटीएफ बड़े प्लेयर्स लेके बैठे हैं bitcoin. तो Baby Dogecoin ने भी एक ऐलान कर दिया, एक घोषणा कर दी, एक अनाउंसमेंट कर दिया और अब ये अनाउंसमेंट है बर्निंग को लेके। Baby Dogecoin के बर्न भी ज़रूरी है और फर्स्ट एक्सचेंज इस ट्वीट के ऊपर, first exchange that reply to this post, ठीक है, we will partner up with for our upcoming burn. तो पार्टनरशिप करेंगे उस एक्सचेंज के साथ बर्निंग के लिए जो इस पोस्ट पे पहले रिप्लाई करेगा, ठीक है। तो एक बर्निंग का लेके कहीं ना कहीं एक न्यूज़ अपडेट यहाँ पे Baby Dogecoin कर रहा है। अभी रिसेंटली एक्सआरपी के प्राइस 15 से 20 परसेंट बढ़े थे। एक्सआरपी को लेके कुछ अपडेट्स आए मार्केट के अंदर, वॉल्यूम बढ़ा, मार्केट कैप बढ़ा और इतना ही नहीं एक डेटा भी आया वन मिलियन से लेके टेन मिलियन कॉइन्स वाली वेल्स का कह लीजिए, वॉलेट्स का कह लीजिए, ऐसे वॉलेट एक्सआरपी के जिनके वॉलेट के अंदर एक मिलियन एक्सआरपी है या दस मिलियन है, एक मिलियन से दस मिलियन के बीच का number. Coins on the XRP ledger now hold an all time high of 7.06 billion coin. इनके पास जो होल्डिंग्स हैं वो सात बिलियन एक्सआरपी की हैं, चार बिलियन डॉलर की, मतलब बत्तीस हज़ार करोड़ के ये एक्सआरपी लेके बैठे हैं, है ना। पूरी तैयारी यहाँ पे इन्होंने कर रखी है एक्सआरपी को लेके, ठीक है। और ये नए ऑल टाइम हाई पे ये होल्डिंग का नंबर। आज बड़ा दिन है इंटरव्यू का donald trump और elon musk का। पूरा Twitter, पूरा एक्स इस टाइम पे यही ट्रेंड कर रहा है। donald trump छाए हुए हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे खुद donald trump यहाँ पे ट्वीट कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं इस टाइम पे। अगर हम देखें तो ये यहाँ पे tweet Donald Trump and Elon Musk live on X, ठीक है। तो ये इंटरव्यू क्या कुछ कहेगा crypto को लेके, Elon Musk, Donald Trump क्या कुछ कहेंगे, उसका इम्पैक्ट मार्केट पे दिखेगा। मार्केट आज डोलने वाली है, ठीक है, कभी ऊपर कभी नीचे। क्यों? क्योंकि ये जब बड़े प्लेयर्स जब मार्केट की बात करेंगे, कभी अच्छी कभी प्लस पॉइंट कभी नेगेटिव होगा नहीं होगा, क्या होगा, बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहेगा। तो मैं आपको यही कहूँगा, लॉन्ग शॉर्ट कर रहे हैं, प्रॉफिट मिल रहा है तो बुक कर लो। मार्केट किसी भी तरफ डोल सकता है रात रात में। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन रहता है मीम cryptocurrencies को लेके, और होना भी चाहिए क्योंकि इस सीज़न मीम crypto ही पंप हो रहे हैं। नए crypto भी जो आ रहे हैं मीम crypto, वो अच्छे पंप हो रहे हैं। लेकिन नए मीम crypto में एक प्रॉब्लम ये है कि उनको पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कौन जेन्युइन है, कौन एक्सप्लोड करेगा, किसका प्राइस एक्सप्लोड होगा स्टार्टिंग से ही और किसका नहीं होगा। इसीलिए हम कहते हैं नए मीम crypto में अगर आप अच्छे से रिसर्च कर लोगे तो एक अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा, नो डाउट, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो रिसर्च आपकी डबल ट्रिपल होनी चाहिए नए मीम crypto में, और कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, कुछ नए मीम crypto की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मीम cryptocurrencies अपने होल्डर्स वेल्स को अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं इस सीज़न। तो top six newly launch meme coins हैं, इनके नाम आप यहाँ पे देख सकते हो। पिंक है इसके अंदर, आ, मीम है, और फुकू है, बेबल है, क्रॉक्स है, जजाक है। ये छः मीम cryptocurrencies हैं। हालांकि मीम cryptocurrency तो धड़ल्ले में आ रही है मार्केट के अंदर, लेकिन जो जेन्युइन है, जो ठीक है, जिनकी कम्युनिटी बिल्ड हो रही है, तो मैं आपको कहूँगा कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, कोई ख़रीदने की हम आपको एडवाइस नहीं कर रहे हैं, आप रिसर्च कीजिए, ठीक है। अगर आपको सब चीज़ें परफेक्ट लग रही हैं, मौका मिल रहा है, दिख रहा है, कुछ हो सकता है, तभी आप इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। और लो इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, क्योंकि लो से भी अच्छा रिटर्न मिल जाता है नए मीम cryptocurrencies में। और ये सारे बेस्ड हैं on strong volume and interest after initial sell of early buyers. And new meme coins are risky, तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर से ज़रूर करें। लास्ट एंड फाइनल है वर्ल्ड कॉइन को लेके। वर्ल्ड कॉइन की आज I think इस वीक अनलॉकिंग भी होने वाली है, ठीक है, या मे बी कल हो चुकी है। साथ के साथ अल्मेडा की मूवमेंट वर्ल्ड कॉइन को लेके, और साथ के साथ Radio and Worldcoin setting new standard in crypto point crypto point system. तो Z K E V M layer two network Radio dot com has successfully integrated world I D, world coin में सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर लिया, मतलब एक तरह से पार्टनरशिप लगा लो आप ये, ठीक है, रेडियो और वर्ल्ड कॉइन की। आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट्स नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।